करके देखें। प्रश्न एक, नीचे दी गई समांतर श्रेणियों के अगले तीन पद ज्ञात कीजिए। पहला, पाँच, ग्यारह, सत्रह, तेईस और इसी प्रकार आगे। दूसरा, ऋण ग्यारह, ऋण आठ, ऋण पाँच, ऋण दो और इसी प्रकार आगे। तीसरा, चार बटे नौ, सात बटे नौ, दस बटे नौ, तेरह बटे नौ और इसी प्रकार आगे। चौथा, शून्य, नौ, अट्ठारह, सत्ताईस और इसी प्रकार आगे। समांतर श्रेणी को व्यापक रूप में व्यक्त करना। हमने यहाँ कई समांतर श्रेणियां देखी। प्रत्येक में प्रथम पद और एक सार्वांतर है। यदि हम समांतर श्रेणी के पहले पद या प्रथम पद को स्मॉल ए और सार्वांतर को स्मॉल डी से व्यक्त करें तो हम आगे के सभी पद स्मॉल ए और स्मॉल डी के आधार पर बता सकते हैं। समांतर श्रेणी का दूसरा पद पहले पद में सार्वांतर स्मॉल डी जोड़ने पर मिलेगा, यानी दूसरा पद ए प्लस डी होगा। इसी तरह दूसरे पद ए प्लस डी में डी जोड़ने पर तीसरा पद A plus D plus D प्राप्त होगा। आप समांतर श्रेणी को इस तरह लिख सकते हैं। ए ए धन डी, ए धन डी धन डी, ए धन डी धन डी धन डी और इसी प्रकार आगे, या ए, ए धन डी, ए धन टू डी, ए धन थ्री डी और इसी प्रकार आगे। इसे समांतर श्रेणी का व्यापक रूप कहते हैं। पदों की संख्या परिमित होने पर इसे परिमित समांतर श्रेणी कहते हैं और पदों की संख्या अपरिमित होने पर यह अपरिमित समांतर श्रेणी कहलाती है। आप देख सकते हैं कि उदाहरण एक में दी गई समांतर श्रेणी सात, ग्यारह, पंद्रह, उन्नीस और इसी प्रकार आगे में पदों की संख्या अपरिमित है, इसलिए यह अपरिमित समांतर श्रेणी है। करके देखें। पहला, एक अपरिमित समांतर श्रेणी बनाइए जिसका प्रथम पद पाँच और सार्वांतर तीन हो। दूसरा, पाँच पदों वाली दो परिमित समांतर श्रेणियां बनाइए। तीसरा, दस पदों वाली किसी परिमित समांतर श्रेणी की सबसे बड़ी सदस्य संख्या कौन सी होगी यदि ए बराबर ग्यारह और डी बराबर छः। नोट, सार्वांतर का हमेशा प्राकृत संख्या होना आवश्यक नहीं है। सार्वांतर कोई भी वास्तविक संख्या हो सकती है।
उदाहरण दो।
किसी समांतर श्रेणी का प्रथम पद a बराबर दस, सार्वंतर d बराबर ऋण तीन हो तो श्रेणी के प्रथम तीन पद लिखिए। हल। प्रथम पद a बराबर हमारे पास दस जो कि दिया है, सार्वंतर सार्वंतर d बराबर ऋण तीन ये भी हमारे पास दिया है। सबसे पहले हम द्वितीय पद ज्ञात करेंगे। द्वितीय पद के लिए हमारे पास होता है सूत्र a धन d। प्रथम पद और सर्वांतर का योग द्वितीय पद होता है। तो प्रथम पद है हमारे पास दस और सार्वंतर जो है वो है ऋण तीन। तो जब हम कोष्टक खोलेंगे तो दस ऋण तीन बराबर सात। तो इस तरह से हमने द्वितीय पद ज्ञात किया सात। अब हम ज्ञात करेंगे तृतीय पद। तृतीय पद तृतीय पद के लिए हमारे पास सूत्र होता है a धन दो डी बराबर a का मान हमारे पास दस है, धन दो डी गुणा में है तो कोष्टक में लिखेंगे, d का मान ऋण तीन दिया है, इसे हल करेंगे तो दस और धन दो को ऋण तीन से गुणा गुणा करने पर ऋण छः बराबर चार। अतः श्रेणी के प्रथम के प्रथम तीन पद तीन पद, पहला पद हमारे पास दिया था दस, उसी तरह से दूसरा पद हमने ज्ञात किया सात और तृतीय पद हमने ज्ञात किया चार। तो अतः श्रेणी के प्रथम तीन पद दस, दस, सात और चार है। तो यह इस उदाहरण का हल है।
समांतर श्रेणी के पहले पद या प्रथम पद को A1 से, द्वितीय पद को A2 से, तृतीय पद को A3 से, इसी प्रकार nवें पद को AN से तथा सार्वांतर कॉमन डिफरेंस को D से व्यक्त करें। तो समांतर श्रेणी को A1, A2, A3 और इसी प्रकार AN से व्यक्त कर सकते हैं। इस स्थिति में सार्वांतर D बराबर A2 minus A one बराबर A3 minus A to बराबर इसी प्रकार A N minus A N minus one.